दोस्तों क्या आपको पता है कि कैई बीमारी फेक मेडिसिन से भी ठीक किया जा सकता है मतलब सोचिए आपको सरीर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और किसी ने आपको एक टेवलेट पेन किलर कहे कर खिला दी जबकि हकिकात में वो कोई पेन किलर नहीं था वो तो बस एक साधरनसी गोली थी जिसमें किसी भी प्रकार की मेडिसिन नहीं थी उस साधरनसी गोली को लेने के बाद भी आपको दर्द से राहात मिल सकती है जी हाँ, क्योंकि आपके दिमाग को ये सिगनल गया है कि आपने एक पेन किलर ली है और आपके दिमाग को ये पता है कि एक पेर्किलर का इफेट किया है तो आज के इस वीडियो में हम एसे कुछ दिमाग हिला देने वाली साइकोलोजिकल फेट्स के उपर बात करेंगे साइकोलोजिक साइन्स का एक ऐसा सेक्टर है जो हुमेन बिहेबियार और माइंड से डिल करता है वीडियो का अंतर जरूर देखेगा बनीरे मेरे साथ मैं हूं शायन और आप देखरें प्लेस क्लाउड दोस्तों क्या कब अपना सोचा है कि आखिर क्यूँ अखिर क्यूँ हमें अलग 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 चीजों की चाह होती है अखिर क्यूँ हम अलग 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 एक्टिविटिस करते है अखिर क्यूँ हमें अलग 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 फिलिंग से अखिर क्यूँ हम ये जिन्दिगी इस तरह जिये जा रहे है इन सब का एंसर साइकोलोजी के पास है सो आखिर यह सक क्या है जो हमसे यह सब करवा रहा है And it turns out कि यह एक छोटा सा केमिकल है जिसे कहते है डॉपमिन डॉपमिन हमारे ब्रेंड के अलग-अलग हिस्सों में सिक्रीट होता है और इसका रोल लगवाख हर चीज में है जैसे कि thinking, moving, sleeping, mood, attention, motivation और rewind बेसिकलिए डॉपमिन की वज़े से ही हमें खुशी मिलती है इस केमिकल की वज़े से हम delicious खाना खाते हैं, पढ़ाई करते हैं ताकि हम successful बन सके और किसी गोल को एचिप करने के लिए motivated भी रहते हैं वस इसी केमिकल की वज़े से एक recent research से भी पता लगा कि अगर आप एक red के brain में dopamine receptor को destroy कर देंगे तो वो red यो भूका ही मर जाएगा चाहे खाना उसके बगल में ही पराख क्यों ना हो क्योंकि खाना ढूनने का motivation उसमें खताम हो जाता है आपका कोई ऐसा दोस्त होगा ही जो नया चीजे try करने में hesitate करता है अगर आपको किसे से कुछ नया और different करवाना है तो उस इंसान को बेले खुस कर लीजे क्योंकि studies के according जब हम उदास होते है तो हम familiar चीजों के पास रहना ही पसंद करते है पर जब हम खुस होते है तो हम new चीजे और new experience ट्रै करने के लिए ready हो जाते है तो अगर आपको किसे दोस्त को एक ड़रा अपनी राइट पर बिठाना हो तो उसे बेले खुस कर लीजे and see how the magic happens चाहे बादमोस का फट के हाथ में ही क्यों ना आ जाए वर्ल्ड ओर टूम में नौर्थ अफ्रिकन वार्जोन में खायल सैनिको की तेदाद बढ़ती ही जा रही थी बट मॉर्फिन जो की एक पेन किलार है उसका एमांट लिमिटेट ही था आर्मी डॉक्टर हेंडरी विचर को एक सोल्जर का उप्रेशन करना था बट उनके पास कोई ऐसा ड्राग नहीं था जो वो उस दर्द में चिलाते हुए सोल्जर को दे पाए ताकि उसका दर्द कम हो जाए एक घबराई हुई नार्ज लर्खराते हुए एक सिरिंज में सोल्ड वाटर भड़कर वो इंजेक्शन सोल्जर को लगा दिया मिरकलसले उस सोल्जर का पेन ना के बरावार हो गया हेंडी यूचर जब ओपस आये तो नहीं रिसर्च की और नहीं ये पता लगा कि बहुत सारी बिमारी फेक मेडिसिन की यूज से ठीक किया जा सकता है और इसे कहा जाता है दा प्लेसिबो इफेक्ट सो इससे पता चलता है कि हमारे ब्रेन के पास अपने सरीर को ठीक करने की पावर होती है वाउ, एमेजिंग राइट? University of California के एक psychological professor ने एक research conduct की बहुत सारे couples के उपर हर एक couple को एक sunth room में बिठा दिया गया और उनको एक heartbeat monitor से कने कर दिया गया तकि उनका heartbeat का real time data लिया जा सके और सभी couples को अपने partners के आखों में देखने को बोला गया और उनको बोलनी या चूने की permission नहीं दिया गया और कुछ minutes के बाद ये notice किया गया कि almost हर couple का heartbeat sync हो चुकी है मतलब दोनों partners का दिल एक साथ धरकने लगा था professor ने ये बताया कि एक couple एक दूसरे के feeling को time के साथ समझीने लगता है पर इस experiment के बाद ये proof हो गया कि एक couple का bonding psychological label पर भी होता है मुझे एकिन है आपके साथ ये पक्का हुआ होगा कि आपके ही जा रहे है और आपको अपना phone vibrerate होता हुआ महसुस होता है जैसे कि उस पर कोई call या message आया हो और फिर आप अपने pocket से phone को बाहर निकालते है तो आपको पताया लगता है कि आपके पास कोई भी call या message नहीं आया है तो फिर आपको vibration क्यों message हुई इसे कहते है दा phantom vibration syndrome और most of the people इसे कोई बड़ा बात नहीं मानते बट कुछ researchers के हिसाब से ये syndrome लगबग 90% लोगों में पाए जाते है So the question is why अखिरा में इसा क्यों feel होता है Well इसका answer है learned bodily habits हम phone इतना use करते है कि almost हर समय हुआ हमारे पास ही देते है और time के साथ हमारी body उसे अपना part समझने लगता है और इसलिए हमारी body किसी और sensation को phone का vibration समझती है and us अप अपना phone चेक करने लगते है So the next time ऐसा हो तो समझ लिजए कि is the phantom vibration syndrome तो यही थे वो कुछ psychological facts जो मुझे आप सबी से share करनी थी कैसी लगे आपको ये वीडियो कॉमेंट में हमें जरूर बताईए वीडियो पसंद आया हो तो इस लाइक कीजिए और यार प्लीज शेयर कर दिया कीजिए हम बहुत मेनस से वीडियो बनाते हैं अगर आप भी तोरह support दिखा देंगे तो सायद हम और भी लोगों तक पोच पाएंगे आपको पसंद एसे ट्रैप के वीडियो देखना तो चैनल को subscribe कर लिजिए हम हर सरी बार ऐसे effect पे वीडियो लाते रहते हैं तो हाँ यहर मुलाकाद हो कि अमरी अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye